और नई चीज, बहुत खास बात जो मैं लेकर आया हूं वो अब ये है कि जब चुनाव आया था आप सबको पता होगा, सबने कहा मैं भी चौकीदार हूं, सबने अपने नाम के आगे चौकीदार लगा लिया। आज इस वीडियो को इतना शेयर कर देना कि भारत का हर युवा अपने फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, हर जगह यूट्यूब के नाम में सिर्फ एक ही नाम लिखेगा, बेरोजगार अभिनय शर्मा, बेरोजगार गगन प्रताप, बेरोजगार राकेश यादव, सब लोग बेरोजगार लिखेंगे। हर किसी के नाम के पीछे बेरोजगार लगा होगा। हम दिखाते हैं कि इस युवा की क्या ताकत है। अरे विदेशी मीडिया भी तो देखेगा, अपना मीडिया नहीं देख रहा तो इस मीडिया की वजह से तो आज देश इतना डिक्लाइन हो गया जिसने सच दिखाने की हिम्मत ही नहीं की, जो सिर्फ एक कठपुतली बनकर नाच रहे हैं सरकार का। इससे ज्यादा और दुख की बात कुछ नहीं हो सकती। अब डरना नहीं है। अब जब मैं इतना निडर हो गया हूं कि अब जो होगा देखा जाएगा, बट हम ये रिफॉर्म्स लाकर रहेंगे। एक सिस्टम में बार बार खराबी आ रही है, रोज मैं चाय को सेम तरीके से बना रहा हूं, हर बार दिक्कत आ रही है। 2013 के पेपर में नकल हुई, दो बार पेपर कैंसिल हुआ, तीन साल लग गए, चौदह में रिजल्ट लेट आया, पंद्रह में आया। एक सिस्टम जिसमें लगातार गलतियां हैं, क्या उसमें रिफॉर्म की जरूरत नहीं है? क्या इस पे सरकार को सोचने की जरूरत नहीं है? आज लोग कहते हैं सरकार नीट जेई पे बात कर रही है क्योंकि सरकार को कॉलेज भरने हैं, इन बड़े-बड़े शिक्षा माफियों की जेबें भरनी है, इनके पास डोनेशन पहुंचानी है, आईआईटी जेई में सेलेक्ट हो नहीं पाएगा तो इसलिए नीट जेई टाइम पे हो रहा है। लोग कहते थे नीट जेई हो रहा है, यूपीएससी हो रहा है, क्योंकि सरकार को सलाह कौन देगा, ये अफसर ही तो सलाह देंगे, तो आराम से यूपीएससी भी हो रहा है। बट एसएससी की कहां जरूरत है? एसएससी के बंदे तो दस दस की कोई वैल्यू नहीं है, एसएससी रेलवे कोई इनकी वैल्यू नहीं है सरकार की नजर में, लेकिन वैल्यू हमें दिखानी है, हमें बताना है कि हम ताकत हैं, हम अपने माँ बाप का सपना है। मैं फिर से वही लाइन रिपीट करूंगा कि आज से हम सब अपने फेसबुक पे बेरोजगार टर्म्स लिखेंगे। जहां भी किसी का वीडियो चल रहा होगा मैं लिखूंगा मैं हूं बेरोजगार, मैं भी चौकीदार था ना, हर जगह मैं हूं बेरोजगार, मैं हूं बेरोजगार। और चार या पांच दिन की मुहिम में देखिए महात्मा गांधी ने भी आंदोलन किया, अन्ना हजारे ने भी आंदोलन किया, अरविंद केजरीवाल भी आरटीआई लेके आए। दम लगता है, मेहनत लगती है, लाठियां भी पड़ती हैं, हमारे साथ भी हो, हम सबके लिए तैयार हैं। बट इतना बच्चा हमारे साथ है, सारा युवा हमारे साथ है, तो हम जरूर जीतेंगे, क्योंकि हम अपना हक मांग रहे हैं। हमें कोई मतलब नहीं है, हमें सरकार गिराने से कोई मतलब नहीं है, हमें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि बीजेपी खराब है। हम कहते हैं बहुत अच्छी पार्टी है, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं। हम तो जो सत्ता में हैं, जो हमारे राजा हैं, हम उनसे बस शिकायत कर रहे हैं। हम अपनी कुछ बातें हैं जिन्हें उन तक पहुंचाना चाहते हैं कि आप इस पे एक्शन लो, इसके अलावा हम और कुछ नहीं चाहते। आप देख पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे, तो आज बस तीन चार बातें ही हैं इसमें। जो मेन है वो ये है, आप सब बंद कर लोगे तो इशू नहीं आएगा। मैं बस इतनी सी बात कहूंगा, नेट भी मेरे पास नहीं है, आपको पता होगा मेरा मोबाइल फोन भी अभी काम नहीं कर रहा, तो बस मैं इतनी सी बात कहूंगा कि सिर्फ एक तो हम अपने नाम के आगे बेरोजगार लगाएंगे। कल को ऐसा हो सकता है कि यूट्यूब पे, ट्विटर पे हमारे ये टैक्स बंद हो जाएं, ब्लॉक कर दिए जाएं ये टैक्स। आपने देखा होगा यूट्यूब पे इतना कुछ होने के बावजूद वीडियो ट्रेंडिंग में नहीं जा रही। हमें बताया जा रहा है कि आप कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो अप नहीं कर रहे, आपकी वीडियो रेस्ट्रिक्टेड है, ये सब हमसे कहा जा रहा है।
बट मैं कहूँगा इन सबसे हमें डरना नहीं है। जब आप जंग हमने छेड़ दी है तो हम जीत कर रहेंगे। आप सुन पा रहे हैं, हल्की हल्की भी आवाज मेरी आ रही है, पहुंच रही है, ठीक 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 है, कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत बफरिंग होगी, काम चला लेना। बट तीन बातें, एक तो आज 11 बजे ट्विटर पे कैंपेन चलाना है, इनकेस ऐसा हो सकता है कि हमारा ब्लॉक हो जाए। एक जो सबसे नई चीज निकल के आई है, जिसको आपको अपने टीचर्स को भी कहना है कि सब लोग भी आके वीडियो बनाएं कि हम सबके नाम के आगे बेरोजगार रहेगा, कि मैं हूं बेरोजगार। मैं इस भारत की युवा की तरफ से अपने फेसबुक अकाउंट पे, ट्विटर पे लगाऊंगा कि बेरोजगार अभिनय शर्मा, मैं लगाऊंगा खुद। मैं बेरोजगार नहीं हूं, मैं पढ़ाता हूं, शिक्षक हूं, आप सबको पता है, बट मैं फिर भी लगाऊंगा क्योंकि मैं आपको रिप्रेजेंट कर रहा हूं, जैसे नरेंद्र मोदी साहब ने देश को रिप्रेजेंट किया था। तो हम सब अपने ट्विटर पे ये लाइन चेंज करेंगे, जो हमारा मिस्टर अभिनय शर्मा है, मिस्टर जो भी है, उसकी जगह हम बेरोजगार लगाएंगे, सब बेरोजगार लगाएंगे। देखेंगे सरकार पे कब तक असर नहीं पड़ेगा, हम हिम्मत नहीं हारेंगे। अब जब ये मुहिम छेड़ दी है, कोई भी हमारे साथ रहे ना रहे, कल एनडीटीवी ने दिखाया बहुत अच्छा है, कोई हमें सपोर्ट करे ना करे, मैंने क्या कहा कि जिंदगी कुछ देती नहीं है, जिंदगी सिर्फ लौटाती है। जो हम करेंगे, जो मेहनत करेंगे, ये आगे तक हमारे काम आएगी। तो बस इस एकता को जिंदा रखना है। छात्र एकता बहुत बड़ी चीज है। मैं लीड कर रहा हूं इन चीजों को, करता रहूंगा, और लोगों ने सपोर्ट किया, ऐसा नहीं मैं कहूंगा कि नहीं किया, चाहे वो एग्जामपुर चैनल हो, बड़े-बड़े जिन लोगों ने नहीं किया कोई बात नहीं, मत करने दीजिए। कल को ये भी तो हमसे नहीं कहेंगे मेरी वीडियो लाइक करो, सब्सक्राइब ठोको, शेयर करो, कल को ये भी तो हमें नहीं कहेंगे, और इनसे भी तो हम सिर्फ फायदा उठाएंगे। हर कोई यहाँ मतलब की बात कर रहा है कि सरकार मेरा बुरा पहुंचा देगी, इसलिए मैं सरकार के बारे में नहीं बोलूंगा। जो डर गया समझो मर गया। तो डरना नहीं है दोस्तों। आज से मैं हूं बेरोजगार, मैं हूं बेरोजगार, मैं हूं। सरकार को मिटाना होगा। दो करोड़ रोजगार का वादा किया था, बट सरकार अब कह रही है कि देने का वादा नहीं किया था, छीनने का किया था। छीन लिया ना दो करोड़ रोजगार, बेरोजगार कर दिया लोगों को। बड़े दुख की बात है। एक ही टैगलाइन हमारी है, मैं हूं बेरोजगार, और नाम से पहले हम सब बेरोजगार लगाएंगे। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर, सभी देखने वालों से ये विनती करता हूं, चाहे उनके मम्मी पापा हैं, कोई भी है, भाई है, सब लगाएंगे हम। मैं लगा रहा हूं ना, इसकी शुरुआत मैं कर रहा हूं, तो आपको करनी पड़ेगी। हम सब अपने नाम के पहले बेरोजगार लगाएंगे और हमें लगाना होगा। ठीक, दुख की बात तो यही है कि आज देश में पढ़े लिखों की संख्या कम है, बोलने वाले कम है, उनको सपोर्ट करने वाले कम है, क्योंकि सब हमने शिक्षा पे ध्यान ही नहीं दिया। साहब सात सालों में शिक्षा कहां पहुंच गई, हमने ध्यान नहीं दिया। सात सालों में जीडीपी कहां पहुंच गई, हमने ध्यान नहीं दिया। सत्रह अठारह अठारह घंटे हमारे देश का प्रधानमंत्री काम करते थे, माइनस तेईस परसेंट जीडीपी हो गई। अच्छा हुआ साहब ने चौबीस घंटे काम नहीं किया, शायद कहां होते कुछ पता नहीं है। लेकिन अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है कि इनको हम दिखाएं आईना कि ये गलत कर रहे हैं। ये मीडिया नहीं दिखा पाई, बट हम दिखाएंगे। मीडिया क्या है, लोगों का समूह ही तो मीडिया है। कौन सी सरकार उसको घास डाल रही है आजकल?
तो आपको बिल्कुल नहीं डरना, हिम्मत रखनी है। एक बात और, ऐसा नहीं करना एक घंटे में बीस ट्यूट कर दिए बस सो गए, नहीं, एक घंटे में पांच छह ट्यूट करने हैं, बट हर घंटे करने, हर घंटे ट्यूट करना है आपको पांच छह पांच छह बार हर घंटे। जहां भी कमेंट करेंगे हम एक ही कमेंट करेंगे, मैं हूं बेरोजगार, मैं हूं बेरोजगार। कहीं भी मन की बात आएगी, किसी भी मीडिया चैनल पे आएगी, हम उस पर कमेंट करेंगे, हर जगह यही लिखेंगे मैं हूं बेरोजगार, और हमारे नाम में भी बेरोजगार लगा होगा। अब सरकार की आंखों में शर्म कैसे नहीं आएगी, ला के रहेंगे। सत्य जीतेगा, आत्मा सच्ची है, दिल सच्चा है, कैसे हार जाएंगे? नहीं हारेंगे, बिल्कुल नहीं हारेंगे। सभी टीचर से फिर रिक्वेस्ट करूंगा जिन्होंने अब तक वीडियो नहीं बनाया है, प्लीज बना लो। ये सब आपके जो अब आप आके यूट्यूब पे अगर अपने बैच का प्रमोशन कर सकते हो तो बच्चों के लिए इतना जरूर कर सकते हो। मेरी रिक्वेस्ट हाथ जोड़ के है सबसे, और अच्छे वीडियो बनाओ जिसमें आपका चेहरा भी प्रॉपर दिखे और सही बात कर सको।